नमस्कार जी, मैं हूं पुनीत, आप देख रहे हैं Astro OPD. इसी प्रोग्राम में आपका तहे दिल से स्वागत करते हैं। एक बार फिर से हाजिर हैं आपके सामने। तो फिर मुझे लगता है कि सेहत आपकी बिल्कुल सही है और बाकी कुंडली भी आपकी सही होनी चाहिए। कुंडली सबकी सही होती है, लेकिन हमें पता होना चाहिए कि हमें अपनी ज़िंदगी को किस दिशा में लेके जाना है, और अगर ये जानना है तो फिर Astro OPD है। सिंपल सी बातें हैं, सिंपल से नंबर है जो नीचे हैं वो भी आप ही के लिए हैं। तो आज जो है हमें Conjunction की बात करनी है। Conjunction क्या होता है? Conjunction होता है जब अ, दो planets जो हैं वो एक साथ हों। जब वो एक साथ होते हैं, कभी-कभी हमें कहते हैं अच्छा ये तो एक साथ बैठे हैं, ये तो बिल्कुल बहुत बड़ा पंखा हो गया है, लेकिन ये या फिर बहुत अच्छा होने वाला है। ये जब दो planets, कौन से ऐसे दो planets जो होते हैं जो साथ में होते हैं तो अच्छा होता है, साथ में होते हैं तो बुरा होता है, इसका हमारी ज़िंदगी में क्या इंपैक्ट पड़ता है, आज जानना बहुत ज़रूरी है और सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। और गुड लक रिपोर्ट है हमारे पास, आज देखेंगे किसकी बारी आती है, किसकी किस्मत खुलती है, जिसकी गुड लक रिपोर्ट जो है उसके घर तक पहुंचेगी, और टिप ऑफ द डे भी है। तो शुरुआत करते हैं, पहले स्वागत करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है सुनील।
नमस्कार मनीष
आज मैंने बहुत सब इतनी जल्दी जल्दी इस वजह से बात की क्योंकि आज बात करने के लिए बहुत कुछ है और आज पूरा एपिसोड जो है वो इसी पे निकल जाएगा, क्योंकि जब ज़िंदगी के पे असर की बात आती है तो हम सभी जानना चाहते हैं कि असर क्या होता है।
जी। जी जी जी
Conjunction, Conjunction यानी कि जब दो planets आसपास होते हैं, इकट्ठे होते हैं, तो उनका हमारे पे क्या असर होने वाला है।
हम्म, जी करेक्ट। ये पिछले शायद एपिसोड में किसी ने पूछा भी था और हमने कहा था कि एक टॉपिक इसके ऊपर करेंगे।
जी। जी।
देखिए, Conjunction ऑफ planets जो होता है वो हमेशा बुरा नहीं होता। क्यों बुरा नहीं होता? <clears throat> कोई भी ऐसी कुंडली उठाइए जो जिसमें ये ऐसा ही कॉम्बिनेशन बना हो, ऐसा Conjunction बना हो। मान लीजिए शनि चंद्र वाली कुंडली उठा लीजिए, ठीक है, इसको बड़े ब्लंटली कह दिया जाएगा इसमें ये विष योग है, मानता हूं विष योग है, बट ये इंपैक्ट क्या डालेगा ये डिपेंड करता है, that depends किस घर में बना हुआ है। शनि उच्च के हैं, शनि नीच के हैं, चंद्र अपनी कंफर्टेबल राशि में है, चंद्र नीच है, डिपेंड करेगा। ऐसे Conjunction वाले planets होते हैं जो जैसे Rahu मंगल हो गया, Ketu मंगल हो गया, गुरु Rahu हो गया, Rahu गुरु Conjunction हो गया, चंडाल दोष जिसको बोलते हैं, मंगल Ketu हो गया, ऐसे कॉम्बिनेशंस, ये बड़े, ये कॉम्बिनेशन जो होते हैं ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कॉम्बिनेशंस होते हैं। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्यों होते हैं? ऐसे लोग कुछ स्पेशल करते हैं, कुछ बड़ा करते हैं। Let's talk about Rahu and चंद्रमा। चंद्रमा आपका मन हो गया, माइंड हो गया आपका, ठीक है। Rahu हो गया फोकस। अब Rahu क्या है? Rahu का मतलब है कि विशाल चीज, लिमिटलेस थिंग्स। अपनी कुंडली उठाइए जिसमें, जिसकी कुंडली में Rahu चंद्रमा कॉम्बिनेशन होगा, ध्यान रखिएगा उस बंदे का फोकस बहुत बड़ा होगा। फोकस क्या? कि मुझे जिंदगी में कुछ बहुत बड़ा करना है। छोटी मोटी चीज में वो चीज में वो सेटिस्फाइड नहीं होगा, सेटिस्फैक्शन लेवल बहुत ज्यादा हाई होगा।
हाई के सेंस में छोटी मोटी चीज से सेटिस्फाई इंसान नहीं होगा। बहुत हाई लेवल पे जाके सेटिस्फैक्शन मिलेगा, छोटे लेवल पे सेटिस्फैक्शन नहीं मिलेगा। कोई भी चीज देंगे तसल्ली नहीं होगी, मुझे पसंद नहीं है, मेरा मुझे सेटिस्फैक्शन नहीं हुआ इससे। वही अगर चीज आप किसी बड़े तरीके से, बड़े बढ़िया तरीके से पैक करके, ब्रांडेड रैपर करके उसको प्रेजेंट करेंगे, वो चीज़ पसंद आ जाएगी। बात सेटिस्फैक्शन की है। Rahu चंद्रमा के conjunction जब होते हैं ऐसी कुंडली में, ऐसे लोगों की सेटिस्फैक्शन लेवल और एक्सपेक्टेशन लेवल बहुत ज़्यादा हाई होता है। ऐसे लोग छोटी मोटी चीज़ों से जल्दी सेटिस्फाई नहीं होते। इनका ज़िंदगी का गोल भी बहुत होता है, तरीका चाहे जो मर्जी हो। Rahu खराब शॉर्टकट, Rahu अच्छा शॉर्टकट बट दिमाग लगा के। Rahu खराब इलीगल वे से आगे बढ़ेंगे, बड़ा करना है, बड़ा बनना है, चाहे इलीगल वे से बनेंगे। लेकिन अगर Rahu चंद्रमा अच्छे हों, तरीके से भी बनेंगे, लीगल वे भी यूज करेंगे, इलीगल भी करेंगे, लेकिन सोच समझ के करेंगे, लेकिन करेंगे कुछ बड़ा। कुंडली उठाइए किसी ऐसे इंसान की जो बहुत बड़ा हो, इंडस्ट्रियलिस्ट हो बहुत बड़ा, कोई रियल एस्टेट का काम करता हो बहुत बड़ा, उसके अगर कुंडली में, उस कुंडली में देखिएगा Rahu चंद्रमा का कॉम्बिनेशन जरूर आपको मिल जाएगा। कोई भी बड़े उद्योगपति या कोई बड़े इंसान की बात करें, उसमें ऐसा कॉम्बिनेशन मिलता है, चंद्रमा Rahu का या Rahu चंद्रमा आपस में आस्पेक्ट होंगे, देख रहे होंगे इसको एक दूसरे को, दृष्टियां होंगी एक दूसरे के ऊपर, यहाँ कंजक्ट किए होंगे और कंजक्ट conjunction भी बड़ा क्लोज होगा। सो, ये conjunction जो होते हैं इंसान को कुछ बड़ा करवाते हैं, छोटा नहीं करवाते। लेट से Rahu मंगल की बात करते हैं, दलेरी इतनी होती है ऐसे इंसान में। एक तो मंगल दलेरी के कारक का, हनुमान जी रिप्रेजेंट करते हैं मंगल को और मंगल रिप्रेजेंट करता है हनुमान जी को। सो हनुमान जी जितना दलेर कोई दुनिया में हुआ ही नहीं। ऊपर से Rahu जिसको कोई लिमिट, जिसको डर ही कोई नहीं है, जो बिल्कुल निडर है, वो देवताओं के बीच में बैठ के अमृत पी ले, पी लेता है Rahu. और इसकी हिम्मत देखिए, उसकी दलेरी देखिए कि उसको कोई डर नहीं था। यह भी था पता कि मुझे जहां से मुझे जो अमृत दिया जा रहा है और जो दे रहा है वो पहचान लेगा, और पहचान भी लिया। सो, लेकिन डरा नहीं। सो, Rahu मंगल मतलब कहने का कि बहुत हाई लेवल की दलेरी वाली एनर्जी, उसमें Rahu निडरता, ये भी लोग बड़े डेयरिंग होते हैं, बड़े बड़े रिस्क लेके आगे बढ़ जाते हैं, ये भी कुछ बड़ा करते हैं, लेकिन पैटर्न जो है थोड़ा चेंज हो जाएगा। Rahu चंद्रमा की सोच बड़ी थी, Rahu मंगल का डेयरनेस अलग से थी, उनका काम करने का तरीका बहुत डेयरिंग होता है, ये रिस्क लेते हैं, बहुत हाई लेवल के रिस्क लेते हैं और बड़े बड़े रिस्क लेके आगे बढ़ते हैं, बड़ी इन्वेस्टमेंट कर देंगे। करना है तो बड़ा है, छोटा तो करना ही नहीं है, दुकानदारी छोटी तो करनी नहीं है, खोलेंगे तो बहुत बड़ा हाई लेवल का कोई शोरूम खोलेंगे, या बहुत बड़े हाई लेवल का एक ब्रांडेड के बगल के साथ, ब्रांडेड वाले उसके स्टोर के साथ बगल में एक बड़ा ब्रांडेड स्टोर खोल देंगे। इस, इस तरह की जो डेयरिंग होती है वो ये Rahu मंगल वाले करते हैं। Rahu गुरु, जिसको हमने आमतौर पे चंडाल दोष का नाम दिया हुआ है, ये भी लोग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते हैं, ज्ञान की कोई कमी नहीं और इतने ज़्यादा डिप्लोमेटिक, बहुत ज़्यादा शार्प माइंडेड, दिमाग में किसी भी तरह की नॉलेज की कमी नहीं होती, जुगाड़ सारे जानते हैं। जुपिटर विजडम, समझदारी, Rahu फोकस, Rahu जुपिटर इकट्ठे हुए तो आप मान के चलिए कि आपका फोकस बहुत ज़्यादा होगा और ऐसी ऐसी सलाहें इंसान लोगों को दे देते हैं ऐसे लोग कि आम लोग, इंसान तो सोच ही नहीं सकता कि ये भी हो सकता था। अच्छा, इस तरह की सलाह कई बार आप देखिएगा बहुत इंटेलिजेंट लोग होते हैं, बहुत तेज दिमाग लोग होते हैं, कहते हैं कि ये तो चलता फिरता जुगाड़ है। Rahu ने वो तीव्रता दी, जुपिटर ने समझ दी और ये इंसान इस तरह का बन गया। सो ये जो कॉम्बिनेशंस हैं ये बैड नहीं होते, ऑलवेज बैड नहीं होते। इनका काम करने का तरीका थोड़ा डिफरेंट है। सब इसको इसकी पूजा करवा देते हैं, शांत करवा देते हैं। सर्टन केसेस में शांत होती है, सर्टन केसेस में नहीं होती। सर्टन केसेस में हमें Rahu को छेड़ने की जरूरत नहीं होती, सर्टन केसेस में हमें Rahu गुरु को छेड़ने की जरूरत नहीं होती, सर्टन केसेस में हमें Ketu चंद्रमा को छेड़ने की जरूरत नहीं होती। सो, ऐसे कॉम्बिनेशन हमारे हमेशा खराब नहीं होते, ये कहीं पे कहीं ना कहीं वेल परफॉर्म भी करते हैं और बहुत बड़े-बड़े लोगों की कुंडलियों में ऐसे कॉम्बिनेशंस मैंने अपनी रिसर्च में देखे हैं, मैं अपनी डेली प्रैक्टिस में देखता हूँ। बहुत बड़ा इंसान, कोई बहुत हाई लेवल का इंसान जिसका सामाजिक रुतबा बहुत बड़ा होता है, वो अगर उसकी कुंडली भी देख रहा हूँ तो उसकी कुंडली में भी ये कॉम्बिनेशन मिलता है और उनकी स्टोरी मैच कर रही होती है कि सर बड़ी मुश्किलों से आगे बढ़े हैं, कुछ नहीं करते थे, अपने लेवल पर आगे बढ़े हैं और आज इस लेवल पर हैं कि हज़ारों लोगों को सैलरीज दे रहे हैं। ऐसे केसेस हैं मेरे पास। सो ऑलवेज ये कॉम्बिनेशन प्रैक्टिकल बेसिस पे बात कर रहा हूँ, ऐसे कॉम्बिनेशन हमेशा बुरे नहीं होते। सो वन गो में सिंगल स्टेटमेंट में आप इस चीज़ को रिलेट मत कीजिएगा, ये सबके लिए अलग-अलग है, स्टैंडर्ड फॉर्मूला कई बार नहीं लगता। सो, कई लोग बहुत डिक्लाइन भी हो जाते हैं, लेकिन कई लोग बहुत ज़्यादा आगे भी बढ़ते हैं इन्हीं कॉम्बिनेशंस वाले। सो ऑलवेज ये कॉम्बिनेशन बैड नहीं होते।
है ना कमाल की इन्फॉर्मेशन, तो इसीलिए है Astro OPD। बाकी एक, एक सवाल और है, अ, कहते ये भी हैं कि 6, 8, 12 में planets जो हैं वो अच्छे से परफॉर्म नहीं करते हैं, सच है?
जी। जी। नहीं पुनीत जी, ये भी आधी अधूरी नॉलेज है और आधी अधूरी नॉलेज हमेशा डेंजरस होती है। मैं हमेशा कहता हूँ कि एक Astrologer बहुत बड़ी हीलिंग का काम भी कर सकता है और एक Astrologer किसी को डिस्ट्रॉय भी कर सकता है उसकी इन्फॉर्मेशन से, उसकी नॉलेज से। सो ये क्वेश्चन जो है बहुत एक पेचीदा क्वेश्चन है, लेकिन इसका आंसर है मेरे पास। आंसर क्या है? छः आठ बारह में हमेशा प्लैनेट गलत परफॉर्म नहीं करते। मान लीजिए आपके कुंडली में छठे घर में कोई प्लेनेट पड़ा हुआ है, छठा घर कहते हैं रोग ऋण शत्रु।
अब छठे घर में कोई प्लेनेट पड़ा हुआ है तो जब इस घर की दशा लगेगी या इस घर का नक्षत्र लॉर्ड अगर नाइन्थ हाउस के साथ या इलेवंथ हाउस के साथ Conjunction बनाएगा तो बैड नहीं होगा, बहुत हद तक बच जाएंगे। जब इस घर की दशा आनी होती है, छः छठे घर की, बारहवें घर की, आठवें घर की दशा आनी होती है तो लोग डर जाते हैं, स्पेशली एट्थ हाउस की, क्योंकि अकल्ट, अकल्ट वर्ल्ड है ये, लोग डरते हैं। मृत्यु का स्थान भी बोला गया है इसको, लोग डरते हैं। सो मृत्यु हमेशा सिर्फ बॉडी का खत्म होना नहीं होता या सोल का निकलना नहीं होता, मृत्यु बहुत तरीके से भी होती है। सो कहते हैं ना कि कोई बिजनेस फेल हो गया तो हम तो मर ही गए, तो वो भी एक मृत्यु तुल्य कष्ट ही है। मृत्यु तुल्य कष्ट तो अष्टम घर से आते हैं। जब अष्टम घर की दशा लगती है तो लोग डर जाते हैं, आने वाली होती है उसका इंपैक्ट आना पहले शुरू हो जाता है, तो लोग डरना शुरू कर देते हैं। छठे घर में अगर कोई प्लेनेट है तो आप मान के चलिए कि आपको क्या करना और क्या नहीं करना। पहली बात, छठे घर से रिलेटेड चीजें आपको एक्टिव करनी है। कैसे एक्टिव करनी है? सपोज कीजिए छठे घर की दशा लगने वाली है, रोग ऋण शत्रु एक्टिव होंगे। सो करना क्या है, पहले तो इस घर के जो रिलेटेड जो जानवर हैं कभी उनके ऊपर अत्याचार मत कीजिएगा, खाइएगा नहीं। छठे घर के जो एनिमल्स होते हैं उनको खाया नहीं जाता, खाएंगे फंसेंगे। छठे घर के जो एनिमल हैं उनकी सेवा किसी भी रूप में करें, चाहे खाना दें चाहे कुछ भी करें, किसी भी रूप में दें। छठे घर का आप कोई जानवर घर में पाल सकते हैं, जो रिकमेंडेड है वो आप पाल सकते हैं, क्योंकि पेट डॉग्स जो होते हैं, पेट आपके कैट्स होती हैं या पेट एनिमल्स होते हैं आपके घर के अंदर, वो छठा घर है आपका, 6th हाउस है। चींटियों तक का घर छठा है। इनको तकलीफ मत दीजिएगा, वरना छठा घर एक्टिव होकर आपके लिए नुकसान हो जाएगा। इसके सिग्निफिकेंस को पकड़ लीजिए, आपको तंग नहीं करेगा। लोन का घर है, छोटा मोटा लोन किसी अपने यार दोस्त से उठा लीजिए, ज़्यादा नहीं उठाना, दस बीस हज़ार का उठा लीजिए कि बड़ा ना लेना पड़े, बड़े में ना फंस जाइए। इसमें यह भी होता है कि इस दशा जब आ रही होती है तो कोई पेंडिंग लोन चल रहा होता है आपका, या आप लोन की वेट कर रहे होते हैं कि लोन मिल नहीं रहा, मिल नहीं रहा। छठे घर की दशा एक्टिव होते ही या अंतरदशा एक्टिव होते ही लोन मिल जाता है। कंपनीज आपको खुद जो है अप्रोच करती हैं, जिनको बहुत सारे कॉल्स आते हैं सुबह से लेकर शाम तक। देखिए, नोट कीजिएगा एक चीज़, जिनकी छठे घर की दशा लगी होगी या अंतरदशा लगी होगी उनको सुबह से लेकर शाम तक तीन चार कॉल्स आती हैं, सर हम फलां फलां बैंक से बोल रहे हैं, फलां फलां कंपनी से बोल रहे हैं, आपको लोन की रिक्वायरमेंट है तो हमें बताइए। जिनके छठे घर की दशा नहीं लगी होती, छठा घर एक्टिव नहीं होता, छठे घर की दशा अंतरदशा गोचर में छठा घर एक्टिव नहीं होता, उनको फोन नहीं आता, उनको लोन देने वाला बंदा नहीं पहुंचता, या उनके माइंड में क्लियर होता कि लोन लेना ही नहीं है, लोन उनके आसपास भी नहीं भटकता। लेकिन छठे घर की अगर दशा लगनी हो, अगर आपका कोई आप लोन लेना चाहते हैं, बड़े समय से नहीं मिल रहा, डॉक्यूमेंटेशन की दिक्कत आ रही है, आपने कोई भी लोन लेना है, घर का लेना है, शादी का लेना है, गाड़ी का लेना है, पर्सनल लोन लेना है, कोई भी लेना है, इस दशा में मिल जाता है। सो अगर आप लोन नहीं लेना चाहते तो छोटा मोटा लोन किसी अपने यार दोस्त से उठा के उसको दो किस्तों में वापस कर दीजिए, दो या तीन किस्तों में वापस कर दीजिए। छठा घर आपका बैलेंस हो जाएगा, उसकी दशा आपको तंग नहीं करेगी। आप इसको कुछ देर के लिए कर सकते हैं, क्योंकि छठे घर की दशा अगर कोई भी किसी भी ग्रह की लगी है तो वो लंबी जाती है।
तो लंबी दशा का उपाय आप ये रिपीटेडली कर सकते हैं। सो, जानवर मत खाइएगा, इस जानवरों की सेवा कीजिएगा, छठा घर आपको तंग नहीं करेगा। इसके बाद अगर मैं बात करूं, सपोज कीजिए छठे घर में कोई प्लेनेट पड़ा हुआ है, बुध पड़ा हुआ है, तो छोटे बच्चों की मदद कीजिए। छठा घर आपका, ये आपके पेंडिंग ऋण होते हैं। कोई भी ग्रह आपका पड़ा है, कोई भी आपका राशि लिखी हुई किसी जगह पे, वो आपके पेंडिंग कर्म भी होते हैं। प्रीवियस आपकी कुछ पेंडेंसी चलती आ रही होती है। बुध अगर इस घर में पड़ा हो, राशि कुछ भी हो, बुध अगर इस घर में पड़ा हो छठे घर में, तो छोटे बच्चों की मदद कीजिए। खास करके नाइन इयर्स की छोटी जो लड़कियां होती हैं, कुंवारी लड़कियां जो होती हैं, उनकी भी कर सकते हैं। उनकी आप मदद कीजिए। उनके लिए जब भी आप हेल्प मांगे आपसे, उनको हेल्प दीजिए, चाहे उससे सौ, पचास, पाँच सौ, हज़ार देना पड़े दे दीजिए, उनकी मदद कीजिए, क्योंकि वो आपकी ड्यूटी है। सिक्स हाउस आपकी ड्यूटी का घर भी है, सर्विस का घर भी है। सो आपकी ड्यूटी बनती है यहाँ पे इस चीज़ का डोनेशन या इस चीज़ की हेल्प करने की। छठे घर में सपोज कीजिए सूर्य आ जाए तो उसकी भी आपको हेल्प करनी चाहिए। किसकी हेल्प करनी होगी? पहले तो खुद की मदद कीजिए, टैक्सेस की चोरी मत कीजिए, सरकार की तरफ से जो टैक्सेस लगते हैं उसकी चोरी मत कीजिए। सूर्य सरकार है, सो सरकार के से जुड़े हुए चीज़ों का आप उल्लंघन मत कीजिए, रूल्स मत तोड़िए। छोटा सा फाइन अगर लगना लगना भी होगा तो वो लगेगा, दे दीजिए। सो, कोई भी प्लेनेट इस घर में जो रिप्रेजेंट कर रहा है, इस घर के अंदर बैठ के उस चीज़ की, उस इंसान की मदद कीजिए। गुरु बैठे हों, बुजुर्गों की मदद कीजिए, ब्राह्मणों की मदद कीजिए, खाना दीजिए, कपड़े दीजिए। शनि बैठे हों, बुजुर्गों की हेल्प कीजिए, असाइलम में जाइए, आश्रम में जाइए, वृद्ध आश्रम में जाइए, वहां जाके कुछ डोनेट करके आइए, उनका आशीर्वाद दीजिए। चंद्र बैठे हों, मदर की, अपने जो है माँ की हेल्प कीजिए। माँ को बिना, माँ का ऋण तो कोई चुका ही नहीं सकता, वो कोई पैदा ही नहीं हुआ जो चुका सके, क्योंकि जो माँ ने सहा है वो कोई नहीं सह सकता, और जो पीड़ा वो सहन कर सकती है वो कर, कर ही नहीं सकता। सो मदर का ऋण तो हम चुका नहीं सकते, लेकिन जितनी हो सके उनकी इमोशनल सपोर्ट से किसी भी तरह से उनकी मदद कीजिए। सो ये भी आपको छठे घर की दशा खराब नहीं करेगी। अष्टम घर की बात करता हूं, एट्थ घर, अकल्ट वर्ल्ड, साइंस। कोई किताब उठाइए, ज्योतिष की किताब उठा लीजिए, पढ़ना शुरू कर दीजिए। सरकार का फाइन आपके लिए ऊपर लगेगा, सरकार का फाइन दीजिए। चलान हो रहा है तो चलान भरिए, किसी से बात करवाने की जरूरत नहीं है कि आप बात कीजिए मेरा चलान छूट जाएगा। आप अपने लिए समस्या खड़ी कर रहे हैं। आठवें घर की, अष्टम घर की दशा लग रही हो तो ये फाइन्स लगते हैं, गवर्नमेंट की तरफ से नोटिस आते हैं, गवर्नमेंट फाइन लेती है, क्योंकि सरकार के खजाने में आपका पैसा जाना होता है। जो ट्रेजरी होती है जहां वहां पे आपका पैसा जाना होता है। सरकार के घर में आपका पैसे जाने का रास्ता यही है कि छोटा मोटा अगर चलान होता है तो आप जो है उसको कटवाइए, उसके लिए बहस मत कीजिए, उससे आपकी कंडीशन फुलफिल हो जाती है। अष्टम घर की जानवर से रिलेटेड उसकी सेवा कीजिए, उसको खाइएगा नहीं।
अष्टम घर का जानवर खाएंगे, अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं, वो आपकी खुद की आपका विवेक है, आपका समझ है, अगर ये खाएंगे तो बहुत परेशानी में फंसने वाले हैं। अगर ये फुलफिल करेंगे दिक्कत नहीं आएगी। अष्टम घर से डरने की जरूरत नहीं है। अकल्ट साइंस में घुस जाइए, मिस्ट्रीज पढ़ा कीजिए, मिस्ट्रीज सुना कीजिए, क्योंकि ये कंडीशन फुलफिल हो रही है। इस घर को जो रिप्रेजेंट चीज़ें कर रही हैं वो आप फुलफिल कर रहे हैं। अगर वो फुलफिल होंगी नुकसान नहीं होगा, फ्रिक्वेंसी बहुत कम हो जाएगी, आपके लिए दिक्कतें बहुत कम हो जाएंगी। बात करता हूँ, पुनीत जी ने बात की बारहवें घर की, छः आठ बारह त्रिक हाउसेस इसको बोला जाता है। बारहवें घर की दशा लगनी हो तो बारहवें घर के जो रिप्रेजेंटेटिव चीज़ें हैं उसका काम कीजिए। क्या करना है, असाइलम्स, आश्रम्स आपके, पुलिस थाना, जेल, असाइलम्स जो आश्रम होते हैं, वृद्ध आश्रम, बच्चों का आश्रम, कुष्ठ आश्रम, किसी भी तरह का आश्रम जहां पे एक किचन में सभी लोगों के लिए खाना बनता है, काफ़ी लोगों के लिए खाना बनता है, हज़ारों लोगों के लिए खाना बनता है, वो घर, सोशल इवेंट्स होते हैं, वो आपके ये घर है, बारहवां घर है। अब बारहवां घर मोक्ष का भी कहा गया है, क्योंकि चीज़ें यहाँ पे लेट गो होती हैं, जानी होती हैं यहाँ पे चीज़ें, वहाँ पर डोनेट कीजिए। रोग भी यहाँ पे होता है, ये हॉस्पिटल का घर भी है, तो क्या करना आपको, हॉस्पिटल जाइए, हॉस्पिटल जाके वहाँ पे जाके चेकअप चेकअप कराइए, एक रूटीन चेकअप कराइए, स्लिप कटवाइए, क्योंकि उस टाइम पे गवर्नमेंट के हॉस्पिटल में या हॉस्पिटल के अंदर आपका नाम दर्ज होना होता है, आपकी एंट्री होनी होती है। वहाँ जाके अपना ओपीडी में जाके चाहे चेक करवा के रजिस्टर में नाम एंटर कराइए और वहाँ जाके कुछ टाइम स्पेंड करके आइए। वहाँ का पानी लेके घर पे आइए, वो पानी घर में यूज़ कीजिए, अपने लिए यूज़ कीजिए। दिन में एक दो बार वो पानी ले लिया, वो कंडीशन फुलफिल हो जाएगी। जेल यात्रा इसको इस घर में देखी जाती है। अगर ऐसा कोई योग बन रहा है, अगर आपको गलत काम कर रहे हैं, वो तो नेचुरली आपको फिर शनि उसका रिजल्ट देंगे ही देंगे। पर अगर आपको लग रहा है कि बिना वजह फंस रहे हैं, कुछ है नहीं, कारण नहीं है, तो जेल से रोटी मंगवाइए। बहुत सारे सोर्सेज होते हैं, वहाँ की रोटी आप खाइए और ज़मीन पे बैठ के खानी है और फटे कपड़े डाल के खानी है। जेल की रोटी फटे कपड़े डाल के, ज़मीन, फटे कपड़े मतलब कि आपकी बने बनियान हो या कुछ भी शर्ट आपने डाली हो, फटी होनी चाहिए, वो बैठ के ज़मीन पे बैठ के उसको खाइए। और अंधेरे में शाम के टाइम अगर खाएंगे तो ये उपाय आपके लिए काम करेगा। बारहवें घर के लिए बहुत कुछ है। एक आधा आप चलान यहाँ भी कटवा सकते हैं। अगर चलान हो रहा है, पुलिस आपको रो रही रोक रही है, सो आप चलान कटवाइए। गवर्नमेंट के घर आपका आपका पैसा जाना है, जाने दीजिए। वो गवर्नमेंट का पैसा आप ही के लिए घूम के आप ही के लिए काम आएगा और आपका उपाय हो जाएगा और आपको बारहवें घर की दशा जो तंग नहीं करेगी। सो छः आठ बारह को हम इस हिसाब से बैलेंस कर सकते हैं, इस हिसाब से ठीक कर सकते हैं। ये हमेशा घर खराब नहीं होते, डिपेंड करता है कि इनके नक्षत्रास कहाँ हैं, इनके लॉर्ड कहाँ हैं, किस पोजीशन में बैठे हुए हैं, रिजल्ट वहाँ पे वेरी कर जाते हैं। मोटा मोटा मेरा मतलब समझाने का ये था कि कंजंक्शन से, कॉम्बिनेशन से, छः आठ बारह में पड़े हुए ग्रहों से डरने की जरूरत नहीं है। ये रिजल्ट बहुत अच्छा भी कई बार दे के जाते हैं। सो, जैसे मैंने बताया वैसे अगर आप इसको समझेंगे, करेंगे, इन जानवरों को हर्ट नहीं करेंगे, इस चीज़ को, इस घर के रिप्रेजेंटेटिव चीज़ें होती हैं उसको अगर फुलफिल करते हैं, ये दशाएं तंग नहीं करती हैं।
बारहवें घर की दशा लगो, लगी हो, अगर आप बॉडी अलाउ करती हो तो आप ब्लड डोनेशन भी कीजिए, ब्लड डोनेशन से भी आपको फ़ायदा मिलेगा। प्लस आप ये जो नॉर्मल डोनेशन होती हैं वो भी आप जाके आश्रम में जाके करके आइएगा। और ये ब्लड डोनेशन अगर शरीर अलाउ करे तो ही करना है। प्लस इसके साथ साथ आपका ट्रांसफॉर्मेशन का टाइम भी ये आपको दिखाता है, आप जगह चेंज कर सकते हैं, जगह बदली कर सकते हैं। बारहवां घर आपका बेड भी है, अगर आपको कुछ तंगी आ रही है, परेशानी है, बारहवें घर की दशा लगी हुई है, तो अपने बेड का जो, या तो बेड का पोजीशन चेंज कर लीजिए, या जिस बेड पे सोते हैं उस बेड से उठ के किसी और जगह सोना शुरू कर दीजिए। अगर ज़्यादा एक्सपेंस नहीं कर सकते तो आप कोई चारपाई ऐसी ले आइए, या कोई आप नीचे बिछाने की शीट ऐसी ले आइए जिसको दूसरे कमरे में डाल के वहाँ सोना शुरू कर दीजिए। बारहवें घर की दशा तब भी आपको तंग नहीं करेगी।
अ, मुझे लगता है कि ऐसी जानकारी नहीं मिली होगी, क्योंकि अ, बहुत सारी मिसकंसेप्शंस होती हैं जब हम इन Planets की बात करते हैं, खास करके 6 8 12 के लिए इतनी मिसकंसेप्शंस हैं, लोग आधी अधूरी जानकारी लेते हैं सुनील जी, और अ, आगे जो है वो अपनी गाड़ी चला लेते हैं और डर जाते हैं कि अब देखो अब तो क्या ही होने वाला है ज़िंदगी के साथ। लेकिन आज जो आपने एपिसोड देखा, इसको मुझे लगता है कि अगर चीज़ वैसे तो समझ में आएगा, लेकिन इसको फॉरवर्ड भी कीजिए, आगे शेयर भी कीजिए, क्योंकि जो लोग आज तक इस इन, इन 6 8 12 के बारे में गलत समझ रहे हैं उनको पूरी जानकारी मिली और वो डरना एकदम बंद कर देंगे, क्योंकि इसमें डरने वाली बात नहीं है। और अगर कुछ है भी तो सुनील जी जो हैं वो बैठे हुए हैं। तो गुड लक रिपोर्ट के बारे में बात जो है वो ज़रूर करनी है। अ, कीर्ति है, कीर्ति गोवर्धन है, ये कह रही हैं कि मेरी अ, बेटी की कुंडली है, इलेवेंथ क्लास में है, नॉन मेडिकल कर रही है, अ, पढ़ाई में एकदम से कह रही हैं कि मन उठ गया है, बहुत इंटेलिजेंट थी लेकिन एकदम से पता नहीं क्या हो गया है, अब बोल रही हैं कि अ, आप इसका निवारण करें।
जी, आ, आपकी गुड लक रिपोर्ट जब बन के आएगी मुझे देखना पड़ेगा कि फोकस क्यों हटाया कोई ना कोई, क्योंकि ट्रांजिट बहुत हुए हैं अभी रिसेंटली, बहुत ट्रांजिट होने भी जा रहे हैं। सो एक रीज़न हो सकता है जब कोई प्लेनेट ट्रांजिट करने वाला होता है उसका इंपैक्ट हमें देखने को मिलना, मिलना शुरू हो जाता है। जब किसी घर में कोई गेस्ट ने आना हो तो फोन आता है कि हम आ रहे हैं, घर में तैयारियां शुरू हो जाती हैं, इंपैक्ट आना शुरू हो जाता है। सिमिलरली जब एक प्लेनेट दूसरे घर में प्लेनेट गोचर करेगा सो उसकी तैयारियां जो हो वो आपको इंपैक्ट दिखेगा, उसकी तैयारियां होनी शुरू हो जाती हैं। सो हो सकता है that may be the reason, so I will check and आपको मैं इसका रिस्पॉन्स देता हूँ जल्दी ही, और आपको इसका उपाय भी लिख के भेजूंगा, वो आप कर दीजिएगा, बच्चे का फोकस ठीक हो जाएगा।
तो उपाय बिल्कुल आ, सारे मौजूद हैं, थोड़ा सा फोकस्ड रहने की ज़रूरत है, Astro OPD के साथ जुड़े रहने की ज़रूरत है, उपाय तो सारे ही मिल जाएंगे। और कोशिश यही है कि हर घर में खुशियां जो हैं वो रहें। और खुशी वाली एक टिप जाते जाते,
अ, अभी जैसे गोचर होने जा रहे हैं, सो सबके लिए एक जनरल रेमेडी है। ये गोचर काफ़ी लाइफ में इम्पैक्ट डालने वाले हैं। खीर बना के अमावस्या को खीर बना के इसको दान कीजिए। आप कुंडली की कुछ भी पोजीशन हो, ग्रहों की कुछ भी पोजीशन हो, वो मत देखिएगा। बस आप जब जब गोचर होगा जिस इस प्लेनेट का, जैसे Rahu Ketu का अभी होने वाला है रिसेंटली, बारह अप्रैल के आसपास, तेरह अप्रैल को गुरु गोचर करेंगे, अट्ठाईस उनतीस के को शनि जो है वो गोचर करने वाले हैं। सो उस उन उन दिनों में खीर बना के डोनेट कीजिएगा। सो कुछ ना कुछ हद तक आपको रिलीफ जरूर रहेगा।
तो खीर जो है वो डोनेट भी कीजिए, खुद भी खाइए, खुद भी खा सकते हैं?
खुद भी खा सकते हैं।
<laughs> खुद भी खा सकते हैं। तो डोनेट जो है वो ज़रूर कीजिए। देखिए कभी-कभी ऐसे होता है कि बहुत बड़ी उलझन का जो हल होता है वो बहुत छोटा सा होता है और इस एपिसोड में आपको ऐसे ही हल मिलते रहे हैं और आगे भी मिलते आएंगे। तो अपना ध्यान रखिए, फिलहाल जल्दी मिलते हैं। धन्यवाद।